नमस्कार, टारगेट बीपीएससी के आज के bihar special भूगोल के एपिसोड में आपका स्वागत है। आइए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से। प्रश्न था, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय पटना डिवीजन में कितने जिले थे? विकल्प ए छह, विकल्प बी सात, विकल्प सी आठ, विकल्प डी नौ, विकल्प ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है विकल्प ए छह जिले। आइए अब इसका विश्लेषण देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय बिहार स्वायत्त प्रांत नहीं था, तब यह बंगाल प्रेसिडेंसी का हिस्सा था और इसे पटना डिवीजन के अंतर्गत संगठित किया गया था। विद्रोह के समय पटना डिवीजन में छह जिले शामिल थे। ये जिले थे पटना, बिहार, सारण, शाहाबाद, तिरहुत और चंपारण। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। आज का प्रश्न है, सीमेंट उद्योग में कच्चे माल के रूप में मुख्यतः किसका उपयोग होता है? विकल्प ए लौह अयस्क, विकल्प बी चूना पत्थर, विकल्प सी अभ्रक, विकल्प डी बलुआ पत्थर और विकल्प ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है विकल्प बी चूना पत्थर। सीमेंट उद्योग के लिए सर्वप्रमुख आवश्यक कच्चा माल चूना पत्थर है। यह सीमेंट के कुल भार का लगभग साठ से पैंसठ प्रतिशत तक होता है। इसके बाद सिलिका बीस से पचास प्रतिशत और एल्यूमिना पाँच से बारह प्रतिशत का भी विशेष महत्व है। सामान्यतः सीमेंट उद्योग का विकास चूना पत्थर की पर्याप्त उपलब्धता वाले स्थानों पर ही होता है। बिहार में चूना पत्थर राज्य के दक्षिण पश्चिमी पठारी भाग में स्थित कैमूर के पहाड़ी क्षेत्र से प्राप्त होता है। इसीलिए बिहार में सीमेंट उद्योग का विकास कैमूर पहाड़ी क्षेत्र में स्थित रोहतास जिले के बंजारी एवं डालमिया नगर में हुआ है। अब देखते हैं प्रश्न दो, बिहार में कांच उत्पादन का क्षेत्र है A Patna, B Darbhanga, C Katihar, D Bhagalpur या फिर ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका विश्लेषण देखते हैं। पटना, दरभंगा, कटिहार और भागलपुर बिहार में कांच उद्योग के प्रमुख केंद्र हैं। कांच उद्योग में बालू, सिलिका, चूना पत्थर, सोडियम सल्फेट, पोटेशियम कार्बोनेट तथा बोरियम ऑक्साइड आदि का इस्तेमाल कच्चे माल के रूप में किया जाता है। ये सभी कच्चे पदार्थ बिहार के दक्षिण पश्चिमी भाग में स्थित कैमूर पहाड़ी क्षेत्र में पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। प्रश्न तीन, निम्नलिखित में से किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? A Gaya, B Aurangabad, C Nawada, D Jamui.
और ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है विकल्प बी औरंगाबाद। इसका विश्लेषण है, बिहार एक उपोष्णकटिबंधीय समशीतोष्ण क्षेत्र में स्थित है, इसलिए इसका जलवायु आर्द्र उपोष्णकटिबंधीय प्रकार का है। यहाँ करीब नब्बे फीसदी वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। बिहार में औरंगाबाद जिले में सबसे कम वर्षा होती है। यहाँ 100 सेंटीमीटर के आसपास औसत वार्षिक वर्षा दर्ज की जाती है, जबकि करीब 200 सेंटीमीटर के साथ सर्वाधिक वर्षा किशनगंज जिले में होती है। भारत में लेह सबसे कम वर्षा वाला स्थान है, जहां नौ दशमलव दो शून्य सेमी वार्षिक वर्षा दर्ज की जाती है। आइए अब देखते हैं प्रश्न चार, बिहार को मुख्यतः कहाँ के मानसून से वर्षा प्राप्त होती है? ए अरब सागर, बी बंगाल की खाड़ी, सी भूमध्य सागर, डी ओमान की खाड़ी, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है विकल्प बी बंगाल की खाड़ी। बिहार में दक्षिण पश्चिम मानसून से करीब नब्बे फीसदी वर्षा होती है। यह मानसूनी पवनें तमिलनाडु के दक्षिणी तट से टकराकर दो शाखाओं में विभाजित हो जाती हैं, एक अरब सागर के रास्ते जबकि दूसरी बंगाल की खाड़ी के रास्ते भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवेश करती है। बिहार को बंगाल की खाड़ी वाली शाखा से ही मानसूनी वर्षा प्राप्त होती है। चूंकि मानसूनी पवनें बंगाल की खाड़ी के रास्ते बिहार में पूर्व से प्रवेश करती हैं और पश्चिम तक जाते जाते कमजोर पड़ने लगती हैं, इसी कारण बिहार की पूर्वी भाग को अधिक जबकि पश्चिमी भाग को तुलनात्मक रूप से कम वर्षा प्राप्त होती है। आइए अब देखते हैं प्रश्न पांच, बिहार की कृषि जलवायु जोन दो के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? विकल्प ए, यह गंगा नदी के उत्तर में स्थित है। विकल्प बी, यह बिहार के दक्षिणी पूर्वी भाग में स्थित है। विकल्प सी, यह बिहार के पर्वतीय व पठारी क्षेत्रों से मिलकर बना है। विकल्प डी, इसे औसत वार्षिक वर्षा बाकी सभी जोन से अधिक प्राप्त होती है। ई उपर्युक्त में से कोई नहीं या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है विकल्प ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। आइए इसका विश्लेषण देखते हैं। बिहार लगभग चौरानवे दशमलव दो हजार वर्ग किलोमीटर के भौगोलिक क्षेत्र में फैला हुआ है। गंगा नदी बिहार को दो प्राकृतिक भागों में विभाजित करती है। मिट्टी के लक्षण, वर्षा, तापमान और इलाके के आधार पर बिहार को मुख्यतः तीन कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है। पहला जोन है उत्तरी जलोढ़ मैदान।
दूसरा जोन उत्तर पूर्वी जलोढ़ मैदान और तीसरा जोन है दक्षिणी जलोढ़ मैदान। कृषि जलवायु क्षेत्र एक और दो गंगा नदी के उत्तर में स्थित हैं, जबकि जोन तीन गंगा नदी के दक्षिण में स्थित है। जोन दो बिहार के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है और जोन एक और जोन दो बाढ़ प्रवण क्षेत्र होने के कारण जलोढ़ मैदान का क्षेत्र है, जबकि जोन तीन सूखा प्रवण है। जोन दो को औसत वार्षिक वर्षा बाकी सभी जोनों से अधिक प्राप्त होती है। आइए देखते हैं प्रश्न छह, बिहार में मरुआ का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? A Aurangabad, B Jamui, C Darbhanga, D पूर्वी चंपारण या ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है सी दरभंगा। मरुआ मोटे अनाजों के अंतर्गत आता है। बिहार मरुआ का सबसे अधिक उत्पादन करता है। पहले बिहार में इस अन्न का उपयोग मजदूरों और किसान श्रमिकों को मजदूरी देने में होता था। बिहार के दरभंगा जिले में मरुआ सर्वाधिक उत्पादित होता है, इसलिए विकल्प सी सही है। मैदानी भाग में दरभंगा, सहरसा, मुजफ्फरपुर, सारण और गया जिलों में अच्छा उत्पादन होता है। आइए अब देखते हैं प्रश्न सात, बिहार के निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना ब्रिटिश काल में ही प्रारंभ कर दी गई थी? ए सोन नदी घाटी परियोजना, बी गंडक नदी घाटी परियोजना, सी कोसी नदी घाटी परियोजना, डी दुर्गावती जलाशय परियोजना या विकल्प ए उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है विकल्प ए सोन नदी घाटी परियोजना। आइए अब इसका विश्लेषण देखते हैं। सोन नदी घाटी परियोजना बिहार की सबसे प्राचीन परियोजना के साथ साथ बिहार की पहली परियोजना है। अधिकाधिक फसल उत्पादन के लिए सिंचित भूमि में वृद्धि करने के मकसद से ब्रिटिश सरकार ने अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में इस परियोजना का विकास किया था। उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में इस योजना को डेहरी के पास स्थित इंद्रपुरी नामक स्थान पर बांध लगाकर बहुउद्देशीय परियोजना का रूप देने का प्रयास किया गया। सोन नदी भारत के मध्य भाग में बहने वाली एक नदी है। यमुना के बाद ये गंगा नदी की दक्षिणी उपनदियों में से सबसे बड़ी है। यह मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले में अमरकंटक के पास से निकलती है। यह उत्तर प्रदेश और झारखंड राज्यों से गुजरकर बिहार के पटना जिले में गंगा नदी से मिल जाती है। आइए अब देखते हैं प्रश्न आठ, निम्नलिखित में से कौन से समूह की नदियां बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच की सीमा रेखा बनाती हैं? विकल्प ए कमला, सोन और बागमती, विकल्प बी बूढ़ी गंडक, कोसी और गंगा, विकल्प सी कर्मनाशा, गंडक और घाघरा, विकल्प डी उत्तरी कोयल अजय और पुनपुन, विकल्प ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है विकल्प सी कर्मनाशा, गंडक और घाघरा। गंडक सरयू जिसे घाघरा भी कहते हैं और कर्मनाशा नदी बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा रेखा का निर्धारण करती है। गंडक और घाघरा बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच उत्तरी सीमा रेखा का निर्धारण करती है, जबकि कर्मनाशा इनके बीच दक्षिण से सीमा रेखा का निर्धारण करती है। आइए देखते हैं प्रश्न नौ, बिहार में राजकीय राजमार्गों की लंबाई कितनी है? विकल्प ए चार हजार आठ सौ सत्तावन किलोमीटर, विकल्प बी चार हजार दो सौ बयासी किलोमीटर, विकल्प सी तीन हजार पाँच सौ बाईस किलोमीटर, विकल्प डी तीन हजार सात सौ चौदह किलोमीटर या फिर विकल्प ई उपयुक्त में से कोई भी नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है विकल्प डी तीन हजार सात सौ चौदह किलोमीटर। इसका विश्लेषण है, आर्थिक सर्वेक्षण 2021 से 22 के अनुसार सितंबर 2021 तक राज्य में राजकीय राजमार्गों की कुल लंबाई 3714 किलोमीटर थी। राजकीय राजमार्गों का नियंत्रण व वित्त पोषण पथ निर्माण विभाग के जरिए राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है। राजकीय राजमार्ग राज्य के एक जिले से दूसरे जिले में जाने के लिए बने महत्वपूर्ण मार्ग होते हैं। ये राज्य और राष्ट्रीय राजमार्गों के माध्यम से शेष देशों से भी जोड़ते हैं। बिहार में राजकीय राजमार्ग का राज्य की कुल सड़कों में दो दशमलव एक प्रतिशत का योगदान है। आइए देखते हैं अंतिम प्रश्न, बिहार के किस जिले में रूबी अभ्रक पाया जाता है? विकल्प ए जमुई, विकल्प बी गया, विकल्प सी मुंगेर, विकल्प डी नवादा, विकल्प ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है विकल्प डी नवादा। अभ्रक या माइका एक खनिज है जो आग्नेय और कायांतरित चट्टानों में परत के रूप में पाया जाता है। ये रंग रहित या हल्के पीले, हरे या काले रंग का होता है। बिहार में ये पश्चिम में गया जिले से हजारीबाग तक तथा मुंगेर होते हुए पूरब में भागलपुर जिले तक फैली हुई है। बिहार के नवादा में सबसे अच्छे प्रकार का लाल या रूबी अभ्रक पाया जाता है। इसके लिए यह प्रदेश संपूर्ण संसार में प्रसिद्ध है। पूरी दुनिया की जरूरत का 80% अभ्रक भारत में ही मिलता है। इस खनिज के उत्पादन में आंध्र प्रदेश और राजस्थान का प्रमुख स्थान है। अभ्रक की पतली पतली परतों में भी विद्युत रोकने की क्षमता होती है। इसका उपयोग अनेक बिजली के उपकरणों जैसे कंडेंसर, टेलीफोन व डायनेमो आदि में होता है। पारदर्शक तथा तापरोधक होने के कारण यह लैंप की चिमनी, स्टोव, भट्टियों आदि में प्रयोग होता है। आइए अब देख लेते हैं अभ्यास प्रश्न। महानंदा नदी बिहार में गंगा नदी से किस क्षेत्र में मिलती है?
ए भागलपुर के उत्तर पूर्व में, बी कटिहार के दक्षिण पूर्व में, सी किशनगंज के दक्षिण पूर्व में, विकल्प डी पूर्णिया के दक्षिण पूर्व में, या फिर विकल्प ए उपयुक्त में से कोई नहीं, या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार।